अपने आईपेड में आपने अभी तक कितनी बार गलब पासवर्ड डाल दिया है कुछ इस तरह का मेसेज आ रहा है आपके पास आईपेड अनेविलेबल तो बेटा जी दो यह ओप्शन्स है आपके पास या तो आप एपल स्टोर पे चले जाओ वहां पे जाके इसको ठीक करवालो अगर घर बैठे बैठे आपको यह आईपेड ठीक करना है तो उसके लिए मेरे पास एक मस्ट सॉल्यूशन है वीडियो को पूरा देखना स्टेप तो स्टेप मैं आपको हर एक चीज बताने वाला हूं कि किस तरह से आप किसी भी आईपेड को अनलॉक कर सकते हो विंडो पीसी में आपने सबसे पहले जाना है 3u.com पे और कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने होगा इसको डाउनलोड कर देना है यहाँ से डाउनलोड करने के बाद इसे इंस्टॉल कर दिजेगा अभी यह मेरे पास होम स्क्रीन पे है इसको आपने रन करना है रग्राम को अपने आईपेड को तरह करना है यहांवे आपको शट आउन का बटन मिल जाएगा और कुछ इस तरह से आपकी cable connect हो जाएगी अब दोसो PC पे आपको इस तरह का कुछ interface दिखाई देगा अब आपको यहां पर Go Flash पे चले जाना है दोसो अब यह याद रखिएगा जो latest iPad का version होगा उसी को आपको यहां पर download करना है तो मैं 16.3.1 को download करने वाला हूँ a few moments later finally finally recovery software download हो चुका है जैसे ही यह download होगा इसके बाद आपने चले जाना है quick test mode में और finish कर देना है finish करने के बाद एक और option आएगी finish पे फिर से click करना है और धीरे धीरे देखना दोस्तों यह upload होता रहेगा जैसे यह 24% हुआ है उसी तरह से यह ipad पे भी upload हो रहा है 60% होने पे देख लो दोस्तों ipad भी यह load हो रहा है जैसे यह finish हो जाएगा reboot हो जाएगा ipad finally हमारा ipad recover हो चुका है अब इसमें आपने apple id और password डालना है अगर आप लोग अपनी apple id या password भूल चुके हो तो इसे अपने mobile number के तो भी recover कर सकते हो अगर याद नहीं है न दोस्तों तो बड़ी प्रॉब्लम होने वाली है इसलिए मेरी आप लोगों से एक ही इंदायत रहेगी कि apple id और password को कहीं जरूर लिख ले और इसी तरह की इंप्रोमेडिव वीडियो के लिए टैक बक्षी बैठा हुआ है ना सब्सक्राइब करके जाओ यार और अपना ख्याल रखो environment का ख्याल रखो किसी और वीडियो में मिलता हूं तब तक के लिए जैहिंड जैभालत